Hello everyone, welcome back to Adda247 class 9 and 10 YouTube channel पे आपका स्वागत करता हूं। और इस सेशन में मैं Raghvendra सिंह class 10 का चैप्टर 12 जिसका नाम है electricity पढ़ाने आ चुका हूं। जी हां, इस पूरे एक सेशन में हम चैप्टर कंप्लीट करेंगे। जी हां, ये One Shot revision होने वाला है आपके लिए, तो इस सेशन को एंड तक देखिएगा। और इस चैप्टर को हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। फोर पार्ट्स में हम पढ़ेंगे। पहले पार्ट में हम इलेक्ट्रिक करंट एंड पोटेंशियल के बारे में पढ़ेंगे, सेकंड पार्ट में हम ओम्स लॉ के बारे में पढ़ेंगे, थर्ड पार्ट में हम resistance of a system of resistors के बारे में पढ़ेंगे और फोर्थ पार्ट में हम heating effect of electric current के बारे में पढ़ेंगे। और ये फोर पार्ट्स पढ़ने के बाद हमारा ये चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पार्ट से, यानी electric current and electric potential से। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। बच्चों, अगर बात करें electricity की, तो हमारे मॉडर्न सोसाइटी में, हमारी मॉडर्न जनरेशन में electricity का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्या आप अपनी लाइफ विदाउट electricity इमेजिन कर सकते हैं? नहीं। electricity है तो लाइट है, और लाइट है तो आप बहुत सारे अपने वर्क कर पा रहे हो, है ना, और घर के काम, स्कूल के काम, ठीक है, ऑफिस के काम। देखो भाई, डैम electricity प्रोड्यूस करता है, है ना, और electricity प्रोड्यूस हो रहा है, फिर उसको घरों तक, ऑफिसेस तक, स्कूल, हॉस्पिटल, अलग-अलग प्लेसेस पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और फिर हम उसका यूज़ करते हैं। उसका यूज़ करके electricity का हम लाइट जलाते हैं, हम फैन चलाते हैं, हम फ्रिज चला रहे हैं, वॉशिंग मशीन, मतलब जितने भी वर्क हैं, जितनी भी मशीनें हैं, वो एनर्जी के लिए किस पे डिपेंडेंट है? electricity पे। तो electricity के बिना हमारी लाइफ हम इमेजिन नहीं कर सकते, क्योंकि हम जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज यूज़ कर रहे हैं उसके लिए चाहिए एनर्जी, और एनर्जी हमको किस रूप में मिलती है? electricity के रूप में मिलती है। तो without electricity we can not imagine our life in today's modern generation. ठीक है, तो इस electricity के बारे में जो कंसेप्ट है उसको पढ़ लिया जाए, है ना। चलिए आगे चलते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन ये उठता है कि what constitute electricity, current electricity कब प्रोड्यूस होता है? इसका कोई आंसर तो होगा, है ना। चलिए उसके पीछे का जो कंसेप्ट है और आंसर है पता लगाने की कोशिश करते हैं कि करंट कब प्रोड्यूस होगा। अभी मैं इस पेन को टच कर रहा हूं, इसमें तो करंट नहीं, लेकिन अगर मैं यहां कहीं वायर को मैं टच करूं जिसमें करंट फ्लो हो तो मुझे करंट लगेगा। तो आखिर उस वायर में करंट कैसे आया, तो इसी का पता लगाते हैं, है ना। तो हेडिंग क्या है? Electric current. तो दिमाग में हमेशा ये आपको बैठाना है कि इलेक्ट्रिक करंट तभी प्रोड्यूस होगा जब चार्ज फ्लो होगा। और कौन सा चार्ज? निगेटिव चार्ज किसके पास होता है? इलेक्ट्रॉन के पास होता है। जी हाँ, if the electric charge flows through a conductor, conductor मतलब वायर, कोई भी मेटेलिक वायर आप कंडक्टर मान सकते हो। For example through a metallic wire, तो मेटेलिक वायर को हम कंडक्टर कह सकते हैं।
तो अगर किसी भी कंडक्टर या मेटेलिक वायर से इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, फ्लो होता है, तो हम ये कह सकते हैं कि that there is an electric current in the conductor. मतलब उस कंडक्टर में क्या है, इलेक्ट्रिक करंट है। यानी इलेक्ट्रिक करंट तभी प्रोड्यूस होगा जब किसी वायर से, कंडक्टर से क्या फ्लो करेगा, इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो करेगा। अब ये चार्ज होता किसके पास है, ये होता है इलेक्ट्रॉन के पास। जी हाँ, एटम के तीन sub atomic particles, proton, electron, neutron, और करंट का रिलेशन किससे है, इलेक्ट्रॉन से, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ही एटम के जो न्यूक्लियस होता है उसके बाहर होता है। तो एटम को छोड़कर आसानी से कौन जा सकता है, इलेक्ट्रॉन। तो मूवमेंट किसमें दिखेगा आपको, इलेक्ट्रॉन में। और इलेक्ट्रॉन के पास होता है चार्ज, और वही इलेक्ट्रॉन अगर मूव करेगा तो इलेक्ट्रॉन के पास होता है चार्ज, तो वो चार्ज भी मूव करेगा। और जब चार्ज मूव करेगा तो कंडक्टर में क्या प्रोड्यूस होगा, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होगा। ये बात आपको दिमाग में बैठ गई कि नहीं बच्चों? उसी को इस डायग्राम से दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ ये छोटे-छोटे जो बबल्स हैं, सर्कल्स हैं, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। और एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन पे अगर हम बात करें तो minus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम चार्ज होता है किसके पास, एक इलेक्ट्रॉन के पास। तो हो सकता है एक इलेक्ट्रॉन मूव करे, हो सकता है हजार इलेक्ट्रॉन मूव करे, हो सकता है करोड़ों इलेक्ट्रॉन मूव करे। तो अगर एक इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो वो अपने साथ इतना चार्ज लेकर क्या करेगा, चलेगा। 100 इलेक्ट्रॉन तो सभी पर, हर एक पर इतना चार्ज, तो वो पूरा का पूरा इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होगा, मूव करेगा। और इलेक्ट्रिक चार्ज मूव करेगा तो हम कहेंगे कि क्या प्रोड्यूस हुआ है, करंट प्रोड्यूस हुआ है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, करंट तभी प्रोड्यूस होगा जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे। और अगर इलेक्ट्रॉन्स मूव करना बंद कर गए, मतलब इलेक्ट्रॉन्स एक जगह स्टैटिक हैं, रेस्ट पे हैं, तो अगर इलेक्ट्रॉन्स रेस्ट पे हैं तो कंडक्टर में करंट प्रोड्यूस नहीं होगा। इसका मतलब मैं इस पेन को टच कर रहा हूं इस समय और मुझे करंट फील नहीं हो रहा है, इसका मतलब कि इस पेन में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या हैं, स्टैटिक हैं, मतलब रेस्ट कंडीशन पे हैं, है ना। अगर इलेक्ट्रॉन चलने लगे तो मुझे करंट लगेगा, है कि नहीं। तो movement of electrons leads to movement of electric charge and movement of electric charge leads to the formation of production of current in the conductor, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब ये जो स्विच है जो हम घरों में यूज करते हैं, स्विच ऑन स्विच ऑफ करते हैं, तो ये स्विच ऑन स्विच ऑफ का मतलब क्या है? अरे जब हम स्विच ऑन करते हैं तो पाथ बनता है, एक रास्ता बनता है और उस रास्ते बनने की वजह से इलेक्ट्रॉन उस रास्ते पे मूव करते हैं और मूव करते हैं तो करंट फ्लो होता है और करंट फ्लो होता है तो स्विच ऑन करने पर बल्ब जलने लगता है, फैन चलने लगता है, है कि नहीं? और वही जब हम स्विच ऑफ कर देते हैं, स्विच को ऑफ कर देते हैं तो इलेक्ट्रॉन जिस रास्ते पे जा रहे थे वो रास्ता ब्रेक हो जाता है, तो इलेक्ट्रॉन आगे नहीं जा पाता, तो मूवमेंट रुक जाता है, तो करंट भी रुक जाता है, तो स्विच ऑफ करने पर इसीलिए बल्ब बंद हो जाता है, फैन चलना बंद हो जाता है। अब समझ में आया स्विच का काम क्या है, है ना? तो वही लिखा है, a switch makes a conducting link between the cell and the bulb. ये है सेल, ये है बल्ब, ठीक है। अब सेल और बल्ब के बीच में ये रास्ता बन गया और इस रास्ते से क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इस रास्ते से होते हुए मूव करेंगे तो करंट प्रोड्यूस होगा। और अगर मैं इस वायर को काट दूं तो कंडक्टिंग लिंक, जो एक लिंक था, पाथ था, जिसे हम इलेक्ट्रिक सर्किट कहते हैं, वो पाथ ब्रेक हो गया तो इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट रुक गया, इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट रुक गया तो करंट भी प्रोड्यूस नहीं होगा, तो बल्ब जलेगा नहीं, तब बल्ब बंद हो जाएगा, है कि नहीं? तो स्विच का काम समझ में आया। चलिए आगे चलते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रॉन्स जिस रास्ते से ट्रेवल कर रहे हैं, जिसके कारण किसी कंडक्टर में करंट प्रोड्यूस हो रहा है, तो उस पाथ को ही क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रिक सर्किट कहा जाता है। A continuous and closed path of an electric current is called electric circuit. जिस पाथ से होते हुए करंट फ्लो हो रहा है उस पाथ को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट कहते हैं, जो कि दो टाइप का हो सकता है, क्लोज्ड और ओपन। जैसा कि आप यहां देख रहे हो, यहां कहीं भी रास्ता ब्रेक नहीं हुआ, पाथ कहीं भी टूटा नहीं है, ब्रेक नहीं है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स यहां से निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स पे होता है माइनस चार्ज, तो इलेक्ट्रॉन्स किधर जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज की तरफ। तो इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो होता है उसका अपोजिट डायरेक्शन किसका लेते हैं, करंट का। तो इलेक्ट्रॉन्स माइनस से प्लस की तरफ जाएंगे तो इसका अपोजिट डायरेक्शन होगा करंट का। तो करंट किधर से किधर फ्लो करेगा, तो करंट ऐसे फ्लो करेगा। इसीलिए ये जो येलो रंग का एरो है वो प्लस से माइनस की तरफ है। तो ये ध्यान रखना, करंट का जो डायरेक्शन होता है वो इलेक्ट्रॉन के फ्लो के अपोजिट माना जाता है, ठीक है। अगर मान लो इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो करंट का डायरेक्शन क्या होगा, राइट से लेफ्ट होगा, ठीक है। और अगर इलेक्ट्रॉन्स राइट से लेफ्ट जा रहे हैं तो करंट का डायरेक्शन लेफ्ट से राइट होगा। हमेशा हमेशा याद रखना कि जो करंट का डायरेक्शन है वो इलेक्ट्रॉन फ्लो के डायरेक्शन का अपोजिट होता है।
ठीक है, ये एक रूल है, नियम है और ये हमेशा फॉलो होता है, आपको भी फॉलो करना है। ठीक है, तो ये आप करंट का डायरेक्शन देख रहे हो, तो करंट ऐसे फ्लो करेगा और इलेक्ट्रॉन ऐसे फ्लो करेगा अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये देखो करंट जहां फ्लो हो रहा है, तो करंट यहां सेल से निकला, सेल से होते हुए ऐसे वायर से गया, वायर से कहां गया, बल्ब में, तो बल्ब जलने लगा। तो ये येलो रंग का क्यों दिख रहा है, क्योंकि ये दिखा रहा है कि बल्ब ऑन है, जल रहा है। और फिर यहां से बल्ब से करंट होते हुए, इस वायर से करंट होते हुए करंट आकर नेगेटिव टर्मिनल, सेल के नेगेटिव टर्मिनल में आकर खत्म हो गया। तो यहां क्लोज्ड पाथ है ना, तो ऐसे सर्किट को हम क्या कहेंगे, क्लोज सर्किट। लेकिन यहां देखो बल्ब और वायर के बीच में जो कांटेक्ट था वो टूट गया। अब यहां से करंट निकलेगा तो यहां पहुंच पाएगा नहीं, मतलब करंट फ्लो नहीं होगा। और करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि यहां पाथ ब्रेक हो गया, इसलिए बल्ब भी ग्लो करेगा, जलेगा नहीं जलेगा, इसीलिए यहां बल्ब क्या दिखाया गया है, बल्ब को ऑफ दिखाया गया है। तो ये ऐसे सर्किट को क्या कहेंगे, ओपन सर्किट। तो जब हम स्विच ऑन करते हैं तो सर्किट क्लोज हो जाती है, तो बल्ब जलता है, फैन चलता है। और जब हम स्विच ऑफ करते हैं तो सर्किट ओपन हो जाती है। ओपन होने की वजह से करंट फ्लो नहीं होता और बल्ब भी जलना बंद कर देता है, वो ऑफ हो जाता है। समझ में आया? तो सर्किट कितने टाइप का होता है, दो टाइप का, क्लोज एंड ओपन। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। How do we express electric current. अब इलेक्ट्रिक करंट जो हमने पढ़ा कब प्रोड्यूस होता है, जब इलेक्ट्रिक चार्ज मूव करता है समय के साथ। तो समय के साथ चार्ज मूव करता है, इसे ही तो इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। तो इस तरीके से इलेक्ट्रिक करंट को हम इस फॉर्मूले से क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो वही लिखा है, the electric current is expressed. तो इलेक्ट्रिक करंट को कैसे एक्सप्रेस करते हैं, is express by the amount of charge, यानी quantity of charge flowing through a particular area in an unit time. एक यूनिट टाइम में मान लेते हैं एक सेकेंड, ठीक है, यूनिट टाइम मतलब एक सेकेंड। तो एक सेकेंड में यूनिट टाइम में किसी कंडक्टर के एरिया से कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो हुआ है, यही बताता है इलेक्ट्रिक करंट को। ठीक है, तो फॉर्मूला क्या बन गया, फॉर्मूला बन गया I is equal to Q by T. तो वही लिखा है कि in other words it is the rate of flow of electric charge. Rate मतलब समय के साथ, तो समय के साथ इलेक्ट्रिक चार्ज की क्वांटिटी का फ्लो होना ही इलेक्ट्रिक करंट दिखाता है, इलेक्ट्रिक करंट होता है। तो फिर इलेक्ट्रिक करंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक करंट का फॉर्मूला हो जाएगा I is equal to Q by T, जहां I क्या है इलेक्ट्रिक करंट, Q क्या है चार्ज, जो किस पे होता है इलेक्ट्रॉन पे होता है, और एक इलेक्ट्रॉन पे कितना होता है मैंने बता दिया है। ठीक है, दो होंगे तो उसका डबल हो जाएगा।
तीन होंगे तो उसका ट्रिपल हो जाएगा, ठीक है। और टी क्या है, टाइम है, ठीक है। अब शुरुआत से जब इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई थी तो करंट का जो डायरेक्शन है हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव लिया जाता था। बाद में पता चला कि ये जो करंट पॉजिटिव से निगेटिव जा रहा है एक्चुअली में ये तो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से है, जो कि माइनस से प्लस की तरफ आएगा। तो हमने जो कन्वेंशन था उसी को फॉलो किया। हम करंट का जो डायरेक्शन है ना वो प्लस से माइनस, यानी कि करंट का डायरेक्शन हमेशा हम मानेंगे कि बैटरी या सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट किधर जा रहा है, निगेटिव टर्मिनल में, और इलेक्ट्रॉन्स उसका अपोजिट। इलेक्ट्रॉन्स पे माइनस चार्ज होता है तो किधर अट्रैक्ट होगा, प्लस की तरफ ना। तो इलेक्ट्रॉन्स निगेटिव से टर्मिनल से निकलेंगे और पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाएंगे, लेकिन करंट पॉजिटिव से निकलेगा और निगेटिव पे जाएगा। तो करंट और इलेक्ट्रॉन के फ्लो का डायरेक्शन दोनों क्या होता है, अपोजिट होता है, वही लिखा है यहाँ, है ना। Conventionally in an electric circuit the direction of electric current is taken as opposite to the direction of flow of electron which are negative charges. तो जरा यहां ध्यान से देखो, ये बैटरी का है पॉजिटिव टर्मिनल, बड़ी लाइन पॉजिटिव टर्मिनल, छोटी लाइन निगेटिव टर्मिनल। तो इलेक्ट्रॉन को कहां से निकलना चाहिए, इलेक्ट्रॉन को निगेटिव टर्मिनल से निकलना चाहिए। तो ये देखो इलेक्ट्रॉन है ना, निगेटिव टर्मिनल से निकला, ऐसे गया, बल्ब में एंटर किया, फिर बल्ब से निकलकर ऐसे आया, और इलेक्ट्रॉन जाहिर सी बात है पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ अट्रैक्ट होगा ना, क्योंकि अपोजिट चार्ज क्या होता है, अट्रैक्ट होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन पे अगर निगेटिव चार्ज है तो वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होगा, और पॉजिटिव चार्ज किधर है, पॉजिटिव टर्मिनल पे। तो इलेक्ट्रॉन ऐसे गए। तो ये जो फ्लो है ये किसका फ्लो है, ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो है। किसका, इलेक्ट्रॉन के फ्लो का डायरेक्शन है। अब करंट का डायरेक्शन क्या मानेंगे, तो करंट का डायरेक्शन ऐसे मानेंगे, अपोजिट है ना। तो ये करंट का डायरेक्शन है। तो करंट पॉजिटिव टर्मिनल से निकल के निगेटिव टर्मिनल में जाएगा और इलेक्ट्रॉन निगेटिव टर्मिनल से निकलकर पॉजिटिव में जाएगा। तो ध्यान रखना, करंट हमेशा ध्यान में रखो कि करंट बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकलता है। ये रहा पॉजिटिव टर्मिनल, तो करंट यहां से निकलेगा और ये एंटर करेगा निगेटिव टर्मिनल। इतना क्लियर हो गया। ये बेसिक फंडा है, कंसेप्ट है जो आपको ध्यान रखना है, गलती नहीं करनी है। अब आगे चलते हैं, ठीक है। अब मैंने जैसे बोला कि एक यूनिट टाइम में किसी कंडक्टर, तो ये देखो ये क्या दिख रहा है आपको, कंडक्टर दिख रहा है, और कंडक्टर का ये क्या है, ये एरिया है, ठीक है।
तो ये कंडक्टर है, कंडक्टर कह लो या मेटेलिक वायर कह लो, ठीक है, उसका ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है और इस क्रॉस सेक्शनल एरिया से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जिन पे निगेटिव चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे मान लो फ्लो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन्स अगर फ्लो कर रहे हैं इस एरिया से तो कितने समय में फ्लो कर रहे हैं, टी फ्लो समय में। तो मान लेते हैं टी टाइम में क्यू चार्ज फ्लो हो रहा है, तो करंट का फॉर्मूला क्या हो गया, if a net charge Q flows across any cross section, ये देखो ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है इस कंडक्टर का, और इस कंडक्टर के क्रॉस सेक्शनल एरिया से अगर टी टाइम में क्यू चार्ज फ्लो करता है तो करंट आई का फॉर्मूला क्या होगा, वो फॉर्मूला ये होगा I equal to Q upon T, जहां क्यू क्या है, टोटल अमाउंट ऑफ चार्ज है, टोटल अमाउंट ऑफ चार्ज, ठीक है, टी क्या है, टाइम है, और आई क्या है, आई है इलेक्ट्रिक करंट। क्लियर। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इस पे मैं स्टार कर देता हूं। क्लियर, समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। अब बात करें एसआई यूनिट की, तो चार्ज की एसआई यूनिट क्या होती है, coulomb. The SI unit of electric charge is coulomb, which is equivalent to the charge contained in nearly 6 into 10 की पावर 18 इलेक्ट्रॉन। तो एक कुलम्ब में एक कुलम्ब मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज, तो इतने इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज अगर निकालोगे तो आपका एक कुलम चार्ज आएगा। कैसे निकाला, सिंपल है, अगर एक इलेक्ट्रॉन पे माइनस में 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलम चार्ज होता है, मतलब इतना चार्ज माइनस में इतना चार्ज एक इलेक्ट्रॉन पे होता है, तो एक कुलम चार्ज कितने इलेक्ट्रॉन्स पे होगा, तो वो इतने इलेक्ट्रॉन्स पे होगा। तो इतने यानी सिक्स इंटू टेन की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स पे जितना चार्ज होता है वो एक कुलम के बराबर होता है, और उसी को कुलम्ब को हम एसआई यूनिट मानते हैं, किसका, चार्ज का, ठीक है। तो चार्ज के एसआई यूनिट कुलम, टाइम के एसआई यूनिट सेकंड, तो कुलम्ब अपॉन सेकंड एम्पियर है ना। देखो इसका हो गया कुलम्ब एसआई यूनिट और टाइम की एसआई यूनिट सेकंड, तो कूलम्ब अपॉन सेकंड क्या हो गया, करंट का एसआई यूनिट, और कूलम्ब अपॉन सेकंड को हम एम्पियर भी कहते हैं। तो वही लिखा है कि इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट क्या होती है, एम्पियर होती है, ठीक है। तो एक एम्पियर बराबर एक कूलम्ब अपॉन एक सेकंड, ठीक है। इसमें कोई गड़बड़ तो है नहीं, ये करंट हो गया, ये चार्ज हो गया, ये टाइम हो गया। तो करंट बराबर चार्ज अपॉन टाइम, तो करंट की एसआई यूनिट एम्पियर, तो एक एम्पियर बराबर एक कूलम चार्ज अगर एक सेकंड में फ्लो करे तो वो एक एम्पियर करंट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो वही चीज यहां लिखी हुई है, ठीक है। अब करंट को मेजर कैसे करते हैं, किसी भी सर्किट में वायर में करंट फ्लो हो रहा है, पता कैसे लगाएंगे, तो उसके लिए हमारे पास डिवाइस होती है, उस डिवाइस का नाम है एमीटर।
ठीक है, तो जैसे यहाँ आप सर्किट देख रहे हो, यहाँ बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, यहाँ निगेटिव टर्मिनल, और बैटरी से हमने फिर एक वायर की मदद से एक बल्ब को जोड़ दिया। ये क्या है? ये बल्ब है, ठीक है। और फिर यहाँ आप देखो हमने एमीटर जोड़ दिया। ये क्या है? ये एमीटर है। और ये देखो आपने सर्किट के साथ हमने इसको सीरीज में जोड़ा है। सीरीज में मतलब ये वायर और वायर के साथ उसी लाइन में, जैसे ये बल्ब है और उसी लाइन में हमने एमीटर जोड़ दिया, तो ऐसा कनेक्शन सीरीज कहलाता है। और फिर ये वायर आकर कहाँ जुड़ गया? ये की है, और फिर ये आकर बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ गया। अब इस सर्किट में ये जो वायर है, सर्किट है, इसमें करंट है कि नहीं कैसे पता लगाओगे? छूकर? अरे हम बेवकूफ थोड़ी हैं कि हम छुएं और करंट का झटका लग जाए तब बोलेंगे हाँ करंट है। अरे स्मार्ट वर्क करेंगे। क्या करेंगे? हम सर्किट में एमीटर जोड़ देंगे और एमीटर की जो सुई है, नीडल, वो अगर डिफ्लेक्ट हो गई, इसका मतलब कि इस सर्किट में क्या फ्लो हो रहा है? करंट फ्लो हो रहा है। तो करंट का पता लगाने के लिए जो डिवाइस यूज करते हैं, इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, वो होता है एमीटर। तो ammeter measures electric current in the circuit. It is always connected in series. ये ध्यान रखना है, ये पॉइंट बहुत मैटर करता है। सर्किट में एमीटर को आप सीरीज में जोड़ोगे, ठीक है, तब आपको सही करंट का पता लगेगा, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। आगे चला जाए, चलिए एमीटर के बारे में भी पढ़ लिया। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में। तो आपने अभी देखा कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे, तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे जिस डायरेक्शन में, उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट प्रोड्यूस होगा, मतलब करंट फ्लो होगा। तो इलेक्ट्रॉन्स क्यों मूव करेंगे? आखिर कोई कारण होना चाहिए ना। तो इलेक्ट्रॉन्स जब मूव करेंगे तो मूव कराने के लिए उनके, उनको मजबूर करना पड़ेगा। जैसे एक फ्लैट जमीन है, मैंने उस पर पानी डाल दिया, तो पानी डाल दिया तो पानी जहां गिरेगा वहीं रहेगा, कहीं दाएं बाएं फ्लो नहीं करेगा। लेकिन अगर मैं फ्लोर को थोड़ा सा टेढ़ा कर दूं तो पानी जो यहां गिरा था वो बहकर नीचे आ जाएगा। तो पानी में अब मोशन हुआ, अभी तक मोशन नहीं था, लेकिन पानी मूव करना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि मैंने उसको मजबूर किया, मैंने एक तरफ का हाइट ज़्यादा कर दिया, एक तरफ हाइट कम कर दिया, है ना। तो मजबूर करना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन्स को कि वो फ्लो हो, और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे तो करंट प्रोड्यूस होगा। तो कुछ इसी तरीके से what makes electric charge to flow, मुद्दा उठता है कि आपने पानी को फ्लो कराने के लिए आपने हाइट में डिफरेंस किया, है ना। जमीन पहले ऐसे थी और आपने यहां पानी गिराया, तो पानी आकर यहाँ रुक गया, क्योंकि इधर का भी जो हाइट है वही हाइट इधर का भी है। लेकिन जब आपने इस फ्लोर को थोड़ा टेढ़ा किया तो जो पानी यहाँ था अब वो बहकर नीचे गिरने लगेगा। क्यों? क्योंकि इधर की हाइट कुछ और है, इधर की हाइट कुछ और है। मतलब आपने हाइट में क्या कर दिया? डिफरेंस कर दिया। क्या किया? डिफरेंस। तो हाइट में डिफरेंस के कारण पानी फ्लो हुआ, तो किसी और चीज के डिफरेंस के कारण क्या फ्लो होगा? इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो होगा, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होगा। ठीक है, अब आप समझ गए होंगे यहां कि ये मैंने इस, हाँ, मतलब आप समझ लो एक तरीके से डैम है, मतलब यहाँ झरना जैसा दिख रहा है, इसका पिक्चर क्यों दिखाया आपको? ये देखो, ये पिक्चर क्या बता रहा है, इधर हाइट ज्यादा है, इधर हाइट कम है, तो हाइट में डिफरेंस के कारण पानी बह रहा है। और अगर हाइट सेम होती इधर और इधर भी तो पानी फ्लो होता नहीं होता। तो उसी तरह अगर हम चाहते हैं इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो तो हमें कुछ डिफरेंस करना पड़ेगा, तो वही डिफरेंस कहलाता है पोटेंशियल डिफरेंस। तो जैसे पानी को फ्लो करने के लिए हमने हाइट का डिफरेंस किया, उसी तरह इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो कराने के लिए हमको पोटेंशियल का डिफरेंस करना पड़ता है। तो जब भी पोटेंशियल का डिफरेंस होता है तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं तो क्या प्रोड्यूस होता है? इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है। अब समझ में आया? तो वही लिखा है यहां, ध्यान से देखो, electrons move only if, electrons तभी मूव करते हैं जब डिफरेंस होता है किसमें? इलेक्ट्रिक प्रेशर में, जिसे कह लो पोटेंशियल। ठीक है, इलेक्ट्रिक प्रेशर कह लो या उसे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कह लो। तो इलेक्ट्रॉन्स तभी मूव करेंगे जब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में क्या हो, डिफरेंस हो, एक तरफ का पोटेंशियल ज्यादा और दूसरे तरफ का पोटेंशियल कम, मतलब हाई पोटेंशियल लो पोटेंशियल, तो करंट फ्लो होगा। कहां से कहां? हाई से लो की तरफ करंट। ठीक है, तो वही लिखा है the this difference of potential, ये पोटेंशियल में जो डिफरेंस होता है may be produce by a battery, मतलब वो बैटरी की मदद से हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, वो हम सेल की मदद से प्रोड्यूस कर, कर सकते हैं, consisting of one or more electric cells. तो बैटरी मतलब कई सारे सेल्स को जोड़ दिया जाए तो बैटरी बन जाता है। तो सेल हो बैटरी हो, ये क्या प्रोड्यूस कर देता है? पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस कर देता है। और पोटेंशियल डिफरेंस के वजह से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं तो क्या बनता है, क्या पैदा होता है? करंट प्रोड्यूस होता है। तो करंट, इसीलिए हम कह देते हैं कि करंट तभी फ्लो करेगा जब पोटेंशियल डिफरेंस होगा। ठीक है, अब पोटेंशियल डिफरेंस को दिखाते कैसे हैं, तो वही मैं कहता हूं, ये प्लस और माइनस मैंने बोला ना, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल या सेल का पॉजिटिव टर्मिनल और ये निगेटिव टर्मिनल। तो पॉजिटिव टर्मिनल का मतलब है हाई पोटेंशियल, क्या मतलब है? हाई पोटेंशियल। और निगेटिव टर्मिनल का मतलब है कि इधर का पोटेंशियल लो है, लो पोटेंशियल, हाई और लो पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रॉन्स किधर से किधर फ्लो करेंगे? इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे लो पोटेंशियल से ऐसे हाई पोटेंशियल की तरफ। और इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो का अपोजिट डायरेक्शन किसका होगा? करंट का। तो करंट किधर से फ्लो करेंगे? करंट फ्लो होगा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। तो ये जो एरो दिख रहा है ये करंट का डायरेक्शन है। बैटरी के पॉजिटिव यानी हाई पोटेंशियल से ये करंट निकला और लो पोटेंशियल पे गया। तो करंट कब गया? जब पोटेंशियल में क्या था? डिफरेंस था, अंतर था। ये बात समझ में आई? तो इसीलिए हम लिखते हैं 10 वोल्ट 15 वोल्ट। मान लो हाई पोटेंशियल इधर 15 वोल्ट है और इधर 8 वोल्ट है, तो 15 वोल्ट 8 वोल्ट, तो पोटेंशियल में डिफरेंस है तो करंट फ्लो करेगा। लेकिन अगर इधर भी 15 वोल्ट इधर भी 15 वोल्ट, तो पोटेंशियल में कोई डिफरेंस है नहीं, तो करंट फ्लो होगा? करंट फ्लो होगा ही नहीं। समझ में आया? तो जब भी पोटेंशियल में डिफरेंस होगा तो करंट फ्लो होगा। और पोटेंशियल में डिफरेंस का मतलब एक तरफ का पोटेंशियल हाई, एक तरफ का लो। हाई पोटेंशियल को ही पॉजिटिव से रिप्रेजेंट करते हैं और लो पोटेंशियल को नेगेटिव से रिप्रेजेंट करते हैं। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं, ठीक है। अब पोटेंशियल के ये आ, मतलब डिफिनीशन क्या है, क्या होता है पोटेंशियल, तो उसको देख लो। Electric potential difference between the two points in an electric circuit carrying some current is defined as the work done in moving a unit charge from one point to other point. यानी कि हम अगर दो पॉइंट कंसीडर करें, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, और इन दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पता लगाना चाहते हैं, तो उसको हम इस तरीके से डिफाइन करेंगे कि अगर एक चार्ज क्यू है और इस क्यू चार्ज को हम ए पॉइंट से कहां ले गए, बी पॉइंट में ले गए, तो इसके लिए हमको डब्ल्यू वर्क करना पड़ा। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस है वो work done per unit charge होगा। तो इसीलिए फॉर्मूला हो जाता है पोटेंशियल डिफरेंस का work done upon unit charge, या कह लो चार्ज, ठीक है। तो work done in moving a unit charge, तो चार्ज हमने यूनिट माना, यूनिट मतलब एक कूलम चार्ज मान लिया, ठीक है। तो और हमने कितना वर्क किया, डब्ल्यू वर्क किया। तो ए पॉइंट से बी पॉइंट ले जाने में, किसको ले जाने में, क्यू चार्ज को ले जाने में अगर हमको डब्ल्यू वर्क करना पड़ा तो इन दो पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो डब्ल्यू अपॉन क्यू होगा, और पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो फिर करंट फ्लो होगा।
ठीक है, समझ में आ गया। तो हमारा पोटेंशियल का फॉर्मूला आ गया, पोटेंशियल डिफरेंस बराबर वर्क डन अपॉन क्यू। तो ये भी स्टार मार्क कर देता हूं, फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर। अब अगर हम बात करें ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है वोल्ट। और ये किसके नाम पे रखा गया है? ये रखा गया है एलेसेंड्रो वोल्टा के नाम पर, जो कि एक इटालियन फिजिसिस्ट थे, मतलब भौतिकी वैज्ञानिक थे इटली के, और इन्हीं के नाम पर रखा गया है पोटेंशियल डिफरेंस के एसआई यूनिट का नाम, जो कि है वोल्ट। ठीक है, समझ में आया? आ गया। तो आपको सभी यूनिट, सभी फिजिकल क्वांटिटीज का एसआई यूनिट क्लियर होना चाहिए। करंट का एम्पियर, ठीक है, चार्ज का कुलम, टाइम का सेकंड होता है, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस का वोल्ट होता है। क्लियर। चलिए, तो यहां से अगर हम वन वोल्ट निकालें, one volt potential difference equal to one joule of work upon one coulomb of charge. ठीक है, तो वोल्ट को हम जूल पर कुलम भी कह सकते हैं, ध्यान रखना, वोल्ट को जूल पर कुलम भी कह सकते हैं। जैसे एक एम्पियर को एक कुलम्ब पर सेकंड कह सकते हैं, ठीक उसी तरह वोल्ट को हम जूल पर कुलम्ब भी कह सकते हैं। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। अब बात आती है, जब हम करंट पढ़ रहे थे तो सर्किट में करंट को मेजर करने के लिए एमीटर डिवाइस का यूज करते हैं, और अगर सर्किट में पोटेंशियल का डिफरेंस पता लगाना हो तो, तो हम दूसरा डिवाइस यूज करते हैं जिसका नाम है वोल्ट मीटर। तो वोल्ट यानी पोटेंशियल, और पोटेंशियल को मेजर करना तो डिवाइस का नाम वोल्ट मीटर है कि नहीं। बहुत सिंपल है। The potential difference is measured by the instrument that is known as volt meter. ठीक है, ये रहा वोल्ट मीटर। तो वोल्ट मीटर की ये नीडल दिख रही है जो इस समय जीरो पर है। अगर ये नीडल डिफ्लेक्ट कर जाए तो समझ जाओ सर्किट में क्या है, पोटेंशियल का डिफरेंस है। ठीक है, तो यही डिवाइस कहलाएगी वोल्ट मीटर। क्लियर। अब वोल्ट मीटर को सर्किट के साथ पैरेलल में जोड़ा जाता है। तो ये देखो, ये सर्किट है और इस सर्किट में यहां बल्ब जुड़ा है, और इस दो पॉइंट्स पे हमने पैरेलल में ये एक लाइन और एक ये लाइन, तो ये दोनों लाइन पैरेलल है ना, तो पैरेलल में हमने एक वोल्ट मीटर भी जोड़ दिया। तो ये सिंबल किसका है? ये सिंबल वोल्ट मीटर का है। तो क्योंकि पैरेलल में आगे चल के पढ़ोगे, पैरेलल में पोटेंशियल सेम होता है, तो मैं यहाँ अगर पैरेलल में पोटेंशियल जोड़ दूं, वोल्ट मीटर जोड़ दूं, तो जो यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस होगा वही यहाँ नजर आएगा वोल्ट मीटर में। तो इन दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस आपको पता लग जाएगा वोल्ट मीटर से। अगर आप वोल्ट मीटर को इन दो पॉइंट्स के बीच में कैसे कनेक्ट करो, पैरेलल कनेक्ट करो, करो, ठीक है। तो एम मीटर को सीरीज में कनेक्ट करते हैं और वोल्ट मीटर को पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है। ये इन बातों का आपको ध्यान रखना है।
ठीक है, समझ में आया? चलिए समझ में आया तो हम पहले टॉपिक को तो हमने कवर कर लिया। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक है ओम्स लॉ। ठीक है, चलिए अब ओम्स लॉ जो है, सबसे पहली बात, ये लॉ किन चीजों के बीच में रिलेशन बताता है? तो पोटेंशियल डिफरेंस, करंट और वायर का, कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है, इन तीनों के बीच रिलेशन बताने वाला जो लॉ है, फॉर्मूला है, वही है ओम्स लॉ। ठीक है, is there a relationship between the potential difference across a conductor and the current through it? मतलब कि किसी कंडक्टर या वायर में करंट फ्लो हो रहा है तो उस करंट और उन वायर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसके बीच में कोई रिलेशन है क्या? यानी कि V और I के बीच में कोई रिलेशन होता है? इस बात का पता लगाने के लिए एक साइंटिस्ट ने V और I का ग्राफ खींचा। तो उन्होंने वायर कौन सा लिया? नाइक्रोम वायर। वायर कौन सा लिया? नाइक्रोम वायर। और नाइक्रोम वायर में क्या फ्लो कराया? करंट। तो करंट तभी फ्लो होगा, हमने पढ़ा है, जब क्या होगा? Potential difference. तो उन्होंने ये देखने की कोशिश की कि अगर पोटेंशियल के डिफरेंस को बढ़ा दिया जाए, जैसे कि कहने का मतलब कि यहां 10 वोल्ट, यहां 8 वोल्ट, तो ये पॉजिटिव या निगेटिव, तो पोटेंशियल का डिफरेंस कितना है? 10 माइनस एट, 2 वोल्ट का। लेकिन अगर मैं ऐसे कर दूं, ये 10 वोल्ट है और ये 3 वोल्ट है, तो पोटेंशियल का डिफरेंस कितना हो गया? 7 वोल्ट। तो पोटेंशियल का डिफरेंस मैंने बढ़ा दिया, तो क्या पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाने से कंडक्टर में या वायर में फ्लो होने वाला करंट भी बढ़ जाता है कि घट जाता है? यही पता करने के लिए जब ग्राफ खींचा गया तो करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच का जो ग्राफ मिला वो स्ट्रेट लाइन मिला। अब ये स्ट्रेट लाइन क्या बता रहा है कि जैसे जैसे करंट बढ़ रहा है, मतलब जैसे जैसे पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ रहा है, उसी तरह उसी रिलेशन में, उसी अमाउंट में, उसी रेशियो में करंट भी बढ़ रहा है। तो जितने, जितना आप पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाओगे, जितने टाइम्स, उतने टाइम्स करंट भी बढ़ जाएगा। तो ये रिलेशन पता चल गया। यानी कि अगर हम साफ-साफ देखें तो V और I के बीच में कैसा रिलेशन है? I is directly proportional to V, है कि नहीं? जैसे जैसे हम V बढ़ा रहे हैं, यानी पोटेंशियल का डिफरेंस बढ़ा रहे हैं, करंट भी वायर में बढ़ रहा है, तो दोनों के बीच में डायरेक्ट रिलेशन है, डायरेक्ट प्रोपोर्शनल। ठीक है, समझ में आया? तो thus V I graph is a straight line that passes through the origin of a graph. तो इससे क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये V और I का ग्राफ हमको ये बता रहा है कि जैसे जैसे आप पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ा रहे हो, करंट भी बढ़ रहा है। देखो मैंने यहाँ जीरो है तो इधर गए तो करंट बढ़ गया, तो साथ ही साथ ऊपर गए तो पोटेंशियल डिफरेंस भी बढ़ गया। फिर अगर आप यहाँ चेक कर लो तो यहाँ करंट और बढ़ गया तो पोटेंशियल डिफरेंस भी देखो और बढ़ गया। तो आप किसी भी पॉइंट पे चेक करो, इस लाइन पे किसी भी पॉइंट पे चेक करो, जैसे जैसे करंट बढ़ रहा है पोटेंशियल डिफरेंस भी बढ़ रहा है। मतलब ये रिलेशन हमको निकल कर आया, ठीक है। अब ये रिलेशन आया तो ये एक्सपेरिमेंट किया किसने था? German physicist George Simon Ohm ने। इसीलिए इन्होंने जो नियम दिया अपने नाम पे दिया ओम्स लॉ, है ना। बड़े स्मार्ट थे, मैंने मेहनत की तो भाई नाम भी मेरा होना चाहिए, तो इन्होंने अपने नाम पर ओम्स का नाम रख दिया ओम्स लॉ, ठीक है, क्लियर है। तो जब उन्होंने क्या पाया, वही जो मैंने अभी बोला है, उन्होंने जॉर्ज साइमन ओम ने यही पाया कि जैसे जैसे पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ रहा है कंडक्टर में, वायर में करंट की वैल्यू भी बढ़ रही है, है ना। तो he found out that the potential difference V across the ends of a given metallic wire in an electric circuit is directly proportional to the current flowing through it provided the temperature remains same. जो वायर है, कंडक्टर है, उसका अगर टेम्परेचर सेम रखा जाए तो जैसे जैसे पोटेंशियल डिफरेंस वायर के एंड्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस आप बढ़ाओगे करंट की वैल्यू भी बढ़ेगी। मतलब current is directly proportional to potential difference, ठीक है। और यही नियम कहलाता है ओम्स लॉ। तो ध्यान रखना, ये अगर बोला जाए कि resistance is directly proportional to potential difference, गलत है। Potential difference is directly proportional to current, ये है ओम्स लॉ, ठीक है। तो अगर हम यहां से प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे तो हमको इक्वल लगाना होगा और साथ में कांस्टेंट लगाना होगा। तो V is directly proportional to I। अब मैं प्रोपोर्शनल की जगह इक्वल लगाऊंगा तो मुझे कांस्टेंट वैल्यू लगानी पड़ेगी और वो कांस्टेंट वैल्यू होती है R, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम वायर का रेजिस्टेंस कहते हैं। तो वायर का रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहता है कब तक? जब तक वायर का नेचर आप ना बदलो, मतलब मटेरियल ना बदलो, ना टेम्परेचर बदलो। तो जो आर है ना, रेजिस्टेंस, ये कई चीजों पे डिपेंड करता है, लेंथ पे भी डिपेंड करता है, एरिया पे भी डिपेंड करता है, अभी देखेंगे, ठीक है। तो यहां से फॉर्मूला बन गया ओम्स लॉ का, V equal to I R, जहां V potential difference है, I current है और R क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ वायर है, ठीक है। तो यहां से ये R आया है। तो प्रोपोर्शनल का साइन हटाया, इक्वल का साइन लगाया, तो हमको एक कांस्टेंट वैल्यू लगानी थी, मल्टीप्लाई करनी थी, तो I के साथ वो कांस्टेंट वैल्यू क्या है, R, जिसे हम रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? तो V equal to I R formula हमको मिल गया ओम्स लॉ से, क्लियर। तो in the above equation R is a constant, जिसे हम क्या कहते हैं, रेजिस्टेंस, ठीक है।
It is the property of a conductor. जो रेजिस्टेंस है वो एक कंडक्टर की वायर की प्रॉपर्टी होती है। कौन सी property? To resist the flow of charges through it. मतलब जो वायर है जिसमें से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, वो वायर इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को रोकता है। मतलब मेरे सामने से समझ लो गाड़ी नहीं, इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं और मैं इलेक्ट्रॉन्स को रोक रहा हूं, तो कोई वायर ज्यादा रोकेगा, कोई वायर कम रोकेगा, है ना। तो वायर कॉपर का बना है, सिल्वर का बना है, आयरन का बना है, तो सभी इलेक्ट्रॉन्स को इक्वल अमाउंट में नहीं रोकेंगे। सिल्वर कम रोकेगा, कॉपर थोड़ा ज़्यादा रोकेगा, आयरन थोड़ा और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स के या चार्ज को फ्लो को रोकेगा। तो ये रुकावट जो पैदा कर रहा है ना वायर, यही कहलाता है वायर का रेजिस्टेंस, ठीक है। और इसका ऐसा यूनिट होता है क्या? ओम। तो वोल्टेज का होता है ऐसा यूनिट वोल्ट, करंट का होता है एम्पियर, है ना, और आर का ऐसा यूनिट होता है ओम। और इसे हम एक सिंबल से भी रिप्रेजेंट करते हैं और सिंबल ऐसा होता है, ग्रीक लेटर का सिंबल है ये। तो ये हो ओम हो, समझ जाना रेजिस्टेंस की बात हो रही है। और आमतौर पे अक्सर यही देखने को मिलता है, तो ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर। तो V is equal to I into R, तो R बराबर V अपॉन I लिख सकते हैं, वही तो लिखा है यहां। तो इस पे क्वेश्चन आता है, तीन क्वांटिटी है, तीन में दो दे देगा और तीसरा पूछेगा। अब तीसरा चाहे पोटेंशियल पूछ ले, चाहे करंट पूछ ले, चाहे रेजिस्टेंस पूछ ले, ठीक है। तो वन ओम बराबर वन वोल्ट अपॉन वन एम्पियर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमको रेजिस्टेंस के बारे में समझ में आ गया, ठीक है। आगे चलते हैं। अब I is equal to V by R भी लिख सकते हैं, कैसे? V is equal to I into R, तो I बराबर R बराबर V upon I और I बराबर V upon R, तो वही तो लिखा है, I बराबर V upon R, V upon R। तो it is obvious from that the current through a resistor, current किसी रेजिस्टर से फ्लो कर रहा है तो करंट उस रेजिस्टर के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। If the resistance is doubled the current gets halved. तो जाहिर सी बात है कि अगर I is equal to V by R लिख रहे हैं और अगर पोटेंशियल को ना चेंज करें तो I और R के बीच में क्या रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है। यानी कि रेजिस्टेंस को बढ़ाओगे तो करंट कम होगा, तो रेजिस्टेंस को अगर डबल कर दोगे तो करंट जाहिर सी बात है हाफ हो जाएगा, और अगर रेजिस्टेंस को हाफ कर दोगे तो करंट डबल हो जाएगा, है ना। अरे अभी बताया था रेजिस्टेंस मतलब एक वायर की एक खासियत होती है, प्रॉपर्टी होती है कि वो चार्ज के फ्लो को, इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को रोकता है। तो अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा मतलब वो इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा रोकेगा, तो इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा रोकेगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं हो पाएंगे, फ्लो नहीं हो पाएंगे तो करंट क्या होगा, कम। तो रेजिस्टेंस ज़्यादा करंट कम, सिंपल सी बात है। तो इनवर्स रिलेशन है कि नहीं, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आप साफ-साफ देख रहे हो कि अगर हम रेजिस्टेंस को बदलें तो आई बदलेगा, ठीक है, क्या होगा, बदलेगा। तो अगर हम रेजिस्टेंस को चेंज करें, वेरी करें, तो आई भी सर्किट में वेरी करेगा, आई मतलब करंट। तो in many practical cases it is necessary to increase और decrease the current in an electric circuit. कई बार ऐसी प्रैक्टिकल सिचुएशन आ जाती है जहाँ हमें सर्किट में फ्लो होने वाले करंट को बढ़ाना पड़ता है या घटाना पड़ता है। तो करंट में आप चेंज कब ला सकते हो? जब करंट जिस वायर में फ्लो हो रहा है उस वायर के रेजिस्टेंस को चेंज कर दो, है ना। तो ऐसे कंपोनेंट का यूज करके जिसमें हम वायर के रेजिस्टेंस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, उसे ही कहा जाता है वेरिएबल रेजिस्टेंस, ठीक है। A component used to regulate current without changing the voltage source is called variable resistance. और ये रहा वेरिएबल रेजिस्टेंस का क्या सिंबल। ये, ये बता रहा है कि रेजिस्टेंस को हम वेरी कर सकते हैं बिना वोल्टेज को चेंज किए, रेजिस्टेंस को चेंज करके हम करंट को चेंज कर सकते हैं सर्किट में। तो वही लिखा है, एक component use to regulate current, regulate current मतलब करंट को घटाना या बढ़ाना विदाउट चेंजिंग द वोल्टेज। तो ये तब हो सकता है जब आप रेजिस्टेंस को चेंज करें। रेजिस्टेंस को घटाएँगे तो करंट बढ़ जाएगा, रेजिस्टेंस को बढ़ाएँगे करंट घट जाएगा। तो इसी कंपोनेंट को हम वेरिएबल रेजिस्टेंस कहते हैं, जिसका सिंबल ये है, और ऐसे डिवाइस को हम रियोस्टेट कहते हैं, ठीक है। तो ये रियोस्टेट में ये डिवाइस देख रहे हो, इसको हम अगर स्लाइड करेंगे ना तो रेजिस्टेंस बदलता है, जिसके वजह से सर्किट में करंट बदलता है विदाउट चेंजिंग वोल्टेज। तो in an electric circuit a device called rheostat is often used to change the resistance in the circuit. तो सर्किट में रियोस्टेट डिवाइस का यूज करके हम सर्किट का रेजिस्टेंस चेंज कर सकते हैं, जिसके वजह से बिना वोल्टेज को बदले करंट भी चेंज किया जा सकता है। रेजिस्टेंस बदलोगे करंट बदलेगा, ठीक है। तो डिवाइस का नाम याद रखना रियोस्टेट, जो देखने में ऐसा होता है और सिंबल ऐसा होता है, ठीक है। चला जाए आगे, चलिए अब बात करते हैं कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिन पे किसी वायर का, कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो पहला है फैक्टर, वो है लेंथ ऑफ वायर, ठीक है। और लेंथ ऑफ वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कौन? रेजिस्टेंस। जितना लंबा तार, उस तार का उतना ही ज्यादा रेजिस्टेंस, ठीक है। तो लेंथ ऑफ वायर पे डिपेंड करता है। दूसरा, वायर के क्रॉस सेक्शनल एरिया पे डिपेंड करता है। और कैसे डिपेंड करता है? डायरेक्टली क्या इनवर्सली? इनवर्सली डिपेंड करता है।
तो resistance is inversely proportional to cross sectional area of wire. तो वायर को अगर मोटा कर दोगे मतलब एरिया बढ़ जाएगा तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, ठीक है। तो सेकंड फैक्टर भी हो गया। थर्ड फैक्टर है नेचर ऑफ मटेरियल, ठीक है। और नेचर ऑफ मटेरियल डिसाइड करता है मटेरियल किसका बना है, मतलब कॉपर का बना है तो कुछ और होगा नेचर, है ना, आयरन का बना है, सिल्वर का बना है, तो अलग-अलग नेचर हुआ कि नहीं। अब इन तीन फैक्टर्स को अगर हम कंबाइन करें, जैसा कि आप यहां देख पा रहे हो, यहां हमने कंडक्टर ले लिया, कंडक्टर का लेंथ ले लिया कितना, एल, और ये हो गया कंडक्टर का क्रॉस सेक्शनल एरिया ए, ठीक है। तो हमने रिलेशन क्या बनाया था, R is directly proportional to L, यानी length of wire, but inversely proportional to area. तो यहां से जब हम इस प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे तो इक्वल लगाएंगे, और मैंने बताया है कि इक्वल के साथ साथ एक कांस्टेंट भी लगेगा, तो वही कांस्टेंट होता है रो। तो रेजिस्टेंस बराबर हो जाता है rho into length of wire upon area of wire. तो ये हो गया रेजिस्टेंस ऑफ वायर का फॉर्मूला। अब बात आता है कि यहां रो क्या है। रो कहलाता है रेजिस्टिविटी। तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में अंतर है, ठीक है। तो रो क्या कहलाता है, रो कहलाता है रेजिस्टिविटी। तो ये जो तीसरी चीज है ना, नेचर ऑफ मटेरियल, ये मटेरियल का जो नेचर है वो मटेरियल का, कंडक्टर का रेजिस्टिविटी डिसाइड करता है। तो लेंथ ये हो गया, एरिया ये हो गया, और नेचर ऑफ मटेरियल से डिसाइड होता है उस वायर का, कंडक्टर का रेजिस्टिविटी। और फिर ये तीनों मिलकर क्या डिसाइड करते हैं, वायर का रेजिस्टेंस डिसाइड करते हैं, यानी कि आर डिसाइड करते हैं। तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में डिफरेंस है। ये हो गया रेजिस्टेंस। तो अगर आपसे पूछा जाए कि रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करता है, तार किस मटेरियल का बना है, ठीक है, तार की लेंथ क्या है, तार की एरिया क्या है। लेकिन रेजिस्टिविटी किस पे डिपेंड करता है, तो रेजिस्टिविटी सिर्फ दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। एक तो मटेरियल ऑफ वायर किस मटेरियल का बना है, मतलब मटेरियल का नेचर क्या है, वो कॉपर का बना है, सिल्वर का बना है, तो एक तो इस पे और दूसरा है टेम्परेचर पे, ठीक है। तो ध्यान रखना, resistivity depends on two factors, nature of wire या nature of material of wire, nature of material of wire, wire किस मटेरियल का बना है, कॉपर का या सिल्वर का या आयरन का, और दूसरा टेम्परेचर पे।
ठीक है, तो ये सिर्फ दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, लेकिन ये इन दो के साथ साथ, क्योंकि रो में तो ये दो फैक्टर्स आ गए, तो रेजिस्टेंस इन दो फैक्टर्स पे तो डिपेंड करेगा ही, साथ ही साथ लेंथ और एरिया पे डिपेंड करेगा, लेकिन रेजिस्टिविटी लेंथ और एरिया पे डिपेंड नहीं करती। तो ये तो ये वायर की खासियत है। ठीक है, वायर किस मटेरियल का बना है, वायर का टेम्परेचर क्या है, वो डिसाइड करता है कि वायर का रेजिस्टिविटी रो क्या होगा। समझ में आया मेरे लल्ला? तो रो आप यहां देख रहे हो, रो इज ए कांस्टेंट, जिसे हम इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी कहते हैं, या सिर्फ आप रेजिस्टिविटी भी कह सकते हो। ठीक है, और रो तो समझ में आ गया, रेजिस्टिविटी कहलाता है। इसका एसआई यूनिट क्या होगा? तो इसका एसआई यूनिट बहुत आराम से निकाल सकते हैं। तो रो इक्वल टू मैं क्या लिख सकता हूं, तो ये आर इंटू ए हो जाएगा, अपॉन लेंथ हो जाएगा। आर है रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का क्या होता है SI unit, ohm, into area का होता है मीटर स्क्वायर, अपॉन लेंथ का होता है मीटर, तो ये कट जाएगा तो आ जाएगा ओम इंटू मीटर। तो रेजिस्टिविटी के एसआई यूनिट क्या होती है, ओम इंटू मीटर। तो ओम की जगह यहां सिंबल है, बाकी मीटर है। इस तरीके से कभी भूल गए तो इस फॉर्मूले से आप यूनिट निकाल सकते हो, रटना नहीं है। क्लियर? चला जाए आगे। चलिए, अब वही लिखा है जैसा मैंने बताया था कि resistivity depends on the nature of material, मतलब वायर किसका बना है, कॉपर का, सिल्वर का, और दूसरा टेम्परेचर पे। और रेजिस्टेंस नेचर और टेम्परेचर के साथ साथ लेंथ पे भी डिपेंड करेगा और एरिया पे भी डिपेंड करेगा। ठीक है, समझ में आया? चलिए, तो ओम्स लॉ हमने पढ़ लिया। अब आते हैं resistance of a system of resistors को पढ़ते हैं कि मतलब एक तार की जगह अगर कई तार हो तो उन तारों का जो एक कॉम्बिनेशन बना उसका रेजिस्टेंस क्या होगा। ठीक है, तो resistance of a system of resistors. तो वायर को जोड़ने के दो तरीके होते हैं। एक होता है वायर को सीरीज में जोड़ा जाए, ठीक है, जैसे कि ये वायर है, एक वायर ये है, एक वायर ये है, और हमने इसको सीक्वेंस में एक के बाद एक जोड़ दिया, तो ऐसा कॉम्बिनेशन कहलाता है सीरीज कॉम्बिनेशन। ठीक है, तो ये वायर्स का रेजिस्टेंस का क्या है, सीरीज कॉम्बिनेशन है। और अगर हमने सभी इन्हीं तीन तारों को ऐसे जोड़ा कि इनका एक एंड एक साइड जुड़ा है एक पॉइंट पे, और इन तीनों तारों का एक एंड एक ही पॉइंट पे जुड़ा है, तो अब ये देखो वन बाय वन जो नहीं जुड़े हैं, इन दो पॉइंट्स पे ये तीनों पैरेलल जुड़े हैं, तो ऐसे कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन कहते हैं। तो आपके पास यहां भी तीन तार थे, यहां भी तीन तार, लेकिन जब आपने इसे लाइन बाय लाइन जोड़ा तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन, और आपने उन दो पॉइंट्स के बीच में तीनों को जोड़ दिया तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो क्या दोनों में जो कंबाइंड रेजिस्टेंस होगा, यानी तीनों का मिला के जो रेजिस्टेंस होगा, क्या वो सीरीज और पैरेलल में उसकी वैल्यू सेम होगी? नहीं। तो उसकी वैल्यू निकालने का फॉर्मूला क्या है, आइए देख लेते हैं। तो अगर वायर सीरीज में जुड़े हों, यानी को एक वायर, दो वायर, तीन वायर, इसका कुछ रेजिस्टेंस होगा मान लेते हैं दो ओम, इसका कुछ रेजिस्टेंस होगा मान लेते हैं तीन ओम, इसका कुछ रेजिस्टेंस होगा मान लेते हैं दस ओम। तो सबका रेजिस्टेंस अलग है ना, और इन तारों को जोड़ दिया गया तो इन तीनों का मिला के जो रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा? तो उसका होता है फॉर्मूला कि इन सिंपली इन तीनों के रेजिस्टेंस को जोड़ दिया जाए। मतलब R one plus R two plus R three, चार होता है तो आर फोर भी हो जाता, आर फाइव भी हो जाता। तो मतलब two plus three plus ten यानी कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया, है ना। तो कंबाइन जो हो गया वो फिफ्टीन होता, अगर दो तीन दस होता तो। ये हो गया। अगर वायर सीरीज में जुड़े हो तो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मतलब कंबाइंड रेजिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला, ठीक है, क्लियर। और एक चीज और ध्यान रखनी है कि मान लेते हैं कि ये मानना क्या है, ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल, तो करंट कहाँ से निकलेगा? बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से। ये करंट निकला, ये एरो क्या दिखा रहा है, करंट। तो जितना करंट यहाँ गया उतना बाहर आएगा, फिर जितना are to में गया उतना बाहर आएगा, फिर जितना आर वन में गया उतना ही बाहर आएगा, और फिर ये आकर एंटर कर जाएगा। तो अगर यहाँ पाँच एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है आर थ्री इस रेजिस्टेंस के अंदर, तो यहाँ बाहर भी कितना निकलेगा, पाँच एम्पियर। फिर are to में भी कितना जाएगा, पाँच एम्पियर, बाहर कितना निकलेगा, पाँच एम्पियर। फिर आर वन में भी पाँच जाएगा, बाहर कितना निकलेगा, पाँच। तो आप क्या देख रहे हो, जब वायर सीरीज में जुड़े हों तो करंट की वैल्यू क्या रहती है, सेम। तो वही लिखा है, in a series combination of resistors the current is the same in every part of the circuit. और करंट सेम होने के वजह से इसीलिए हमने एम मीटर को सीरीज में जोड़ा था, ताकि सीरीज में करंट सेम रहता है। तो सीरीज में कहीं भी एम मीटर जोड़ दोगे तो एम मीटर आपको ये बता देगा कि सर्किट में कितना करंट फ्लो हो रहा है। इसीलिए एम मीटर को सीरीज में जोड़ते हैं, क्योंकि सीरीज में करंट सेम रहता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं पैरेलल की, कि अगर वायर पैरेलल जुड़े हों तो उनका कंबाइंड रेजिस्टेंस किस फॉर्मूले से निकालेंगे। तो जो उनका कंबाइंड रेजिस्टेंस होता है उसका फॉर्मूला ये है कि one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. यानी कि अगर मैं इसका दो, तीन और दस ले लूं तो इन तीनों का मिला के क्या होगा, आर इक्विवेलेंट वो होगा one upon two plus one upon three plus one upon ten. तो यहां जब सॉल्व करूंगा तब आएगा। तो आप ये भी देख रहे हो कि जब रेजिस्टेंस को, वायर को जब हम पैरेलल में जोड़ते हैं तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, और जब सीरीज में जोड़ेंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, है ना। देखो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं, मैं प्रूव करके दिखा देता हूं। टू थ्री टेन का एलसीएम ले लेता हूं, टू थ्री टेन का एलसीएम, टू वन जा टू, ठीक है, ये उतना ही हुआ, टू फाइव जा टेन, थ्री वन जा फाइव, वन वन वन, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी, तो ये आ जाएगा थर्टी। तो ये कितना जा जाएगा फिफ्टीन जा, ये कितना जाएगा टेन टाइम्स और ये जाएगा थ्री टाइम्स, ठीक है। तो फिर वन अपॉन आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, fifteen plus ten twenty five, twenty five plus three twenty eight upon thirty. तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा थर्टी अपॉन ट्वेंटी एट, क्योंकि वन अपॉन आर इक्विवेलेंट है ना, तो आर इक्विवेलेंट निकालेंगे तो थर्टी अपॉन ट्वेंटी एट हो जाएगा। और जबकि सीरीज में अब ये देखो ये कितना आएगा, ये आपका वन पॉइंट समथिंग आएगा, ट्वेंटी एट, थर्टी को मैं डिवाइड करता हूँ ट्वेंटी एट से, वन टाइम्स जाएगा और ये आ जाएगा टू पॉइंट जीरो, फिर जीरो दो सौ, तो वन पॉइंट जीरो समथिंग आएगा। तो जब सीरीज में इन्हीं दो तीन और दस को सीरीज में जोड़ा था तो पंद्रह ओम आया था, और जब इन्हीं दो तीन दस को पैरेलल में जोड़ा तो वन पॉइंट समथिंग रेजिस्टेंस आ रहा है। तो पैरेलल में जोड़ने पे रेजिस्टेंस बढ़ गया पंद्रह ओम, और पैरेलल सीरीज में जोड़ने पे बढ़ गया और पैरेलल में जोड़ने पे कम हो गया। तो अगर आपको तीन तीन दो पाँच दस पंद्रह जितने भी तार हैं दे दिए जाएं और ये बोला जाए कि आपको इन तारों को कुछ इस तरीके से जोड़ना है कि मैक्सिमम रेजिस्टेंस आए, तो आप सीरीज में सबको जोड़ोगे, और मिनिमम रेजिस्टेंस पूछे तो पैरेलल में जोड़ोगे, ठीक है। तो ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। अब मैं चाहे इस रास्ते से जाऊं, ये दो पॉइंट्स ले लेता हूं, ठीक है, तो मैं चाहे ऐसे जाऊं, चाहे ऐसे जाऊं, चाहे ऐसे जाऊं, इन दो पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो सेम होगा। तो सीरीज में करंट सेम होता है, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, करंट सेम नहीं होता। करंट तो, तो जो यहां से आएगा, देखो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, यहां से करंट निकला, यहां आया, यहां पहुंचा, अब यहां पहुंचने के बाद करंट डिवाइड हो जाएगा। तो यहां आई था तो यहां I one, यहां आई टू, यहां I three, तो आई निकालने के लिए I one plus I two plus I three करना पड़ेगा। तो करंट डिवाइड हो गया, लेकिन इन दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहेगा। तो सीरीज में करंट सेम रहता है, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है। क्लियर हो गया? ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमने resistance of a system of resistor भी पढ़ लिया। अब आगे चलते हैं, लास्ट पढ़ते हैं topic heating effect of electric current. बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है, और हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ टॉपिक है। चलो, heating effect of electric current. अब heating effect of electric current को अगर हमको ध्यान से समझना है तो सबसे पहले बैटरी और सेल को समझो कि बैटरी और सेल सोर्स किसके हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के, है ना। बैटरी और सेल से तार जोड़ने पे करंट फ्लो हो रहा है, करंट मतलब कौन सी एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। तो बैटरी और सेल का हम अगर यूज कर रहे हैं तो हमें उन बैटरी और सेल से इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही है, जिसको हम किसी दूसरे एनर्जी में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो चाहे ये बैटरी हो, सेल हो, सभी इलेक्ट्रिकल एनर्जी के सोर्स हैं, ठीक है। और ये जो बैटरी और सेल है ना, इसके अंदर लगातार, इनके अंदर अगर आप देखोगे ना तो लगातार केमिकल रिएक्शन होता रहता है, और वही केमिकल रिएक्शन से जो केमिकल एनर्जी इसमें है वही केमिकल एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और फिर आगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी का हम दूसरे एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे अगर हम सेल का यूज करके टॉर्च जला रहे हैं तो केमिकल एनर्जी जो सेल में थी वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हुई, फिर उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी से हमने बल्ब जलाया, मतलब वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी फिर लाइट और हीट में कन्वर्ट हुई, क्योंकि बल्ब जलेगा तो लाइट भी निकल रही है और थोड़ी बहुत बल्ब हीट भी निकलेगी तो बल्ब गर्म भी हो जाएगा। तो लाइट और हीट दोनों एनर्जी के रूप हैं, है ना। तो ये ध्यान रखना है। तो वही लिखा है, the chemical reaction within the cell generates the potential difference. मतलब कि इसमें जो रिएक्शन हो रहा है ना, उसके वजह से सेल के एंड्स के अक्रॉस द एंड, एक एंड ये है, एक एंड ये है, क्या क्रिएट हो जाता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। और जहां भी पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा वहां अगर हम यहां तार जोड़ दें तो क्या होगा, करंट फ्लो होगा कि नहीं होगा। तो वही तो लिखा है कि the chemical reaction within the cell generates potential difference, और पोटेंशियल डिफरेंस पैदा होने के कारण दोनों टर्मिनल के बीच में इलेक्ट्रॉन्स का मोशन होता है, और इलेक्ट्रॉन्स का मोशन होने के कारण करंट प्रोड्यूस होता है, जो कि रेजिस्टर से होते हुए, ठीक है, कहाँ जाता है, बैटरी में। बैटरी के पॉजिटिव से करंट निगेटिव टर्मिनल में जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, क्लियर। तो अगर ये केमिकल रिएक्शन की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ तो अगर हम तार जोड़ दें तो इलेक्ट्रॉन्स किधर अट्रैक्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन्स पे माइनस चार्ज होता है तो वो पॉजिटिव की तरफ जाएंगे, तो इधर से इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएंगे पॉजिटिव की तरफ, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसे हुआ तो करंट का फ्लो अपोजिट डायरेक्शन में, अपोजिट मतलब करंट ऐसे फ्लो करेगा बैटरी के पॉजिटिव से बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे, ठीक है। चलिए, और इस प्रोसेस को लगातार मेंटेन करने के लिए कि लगातार इसमें से करंट फ्लो होता रहे, पोटेंशियल डिफरेंस बना रहे, बैटरी या सेल के अंदर लगातार क्या होता है, जो केमिकल रिएक्शन है वो होता रहता है, जिसके वजह से बैटरी और सेल की जो एनर्जी है, केमिकल एनर्जी, वो खर्च होती रहती है। इसीलिए कुछ समय यूज करने के बाद आपने देखा होगा घड़ी अचानक रुक जाती है तो कहते हैं अरे बैटरी बदल, सेल बदलना पड़ेगा, क्योंकि सेल की जो एनर्जी थी वो खर्च हो गई।
तो जब तक वो काम कर रही थी तब तक पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन था और करंट फ्लो हो रहा था, और करंट फ्लो होने की वजह से घड़ी चल रही थी आपके घर की। लेकिन जैसे ही बैटरी की एनर्जी खर्च हो गई, पोटेंशियल डिफरेंस खत्म हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस खत्म हो गया तो करंट खत्म हो गया, करंट खत्म हो गया तो घड़ी चलना बंद हो गई। ठीक है, रात में भी दिन का समय बता रही है, आप कहोगे अरे ये तो गड़बड़ हो गई, सेल बदलना पड़ेगा, है कि नहीं। चलिए, अब ये जो एनर्जी है गई कहाँ, मतलब कि ये जो एनर्जी खर्च हो रही थी सेल की, तो ये एनर्जी जा कहाँ रही थी? तो अगर ध्यान से सोचा जाए, अच्छा सेल की जो केमिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही थी, और इलेक्ट्रिकल एनर्जी करंट के फॉर्म में फिर आगे किधर लाइट और हीट के फॉर्म में निकल रही थी, है ना। तो वही लिखा है कि a part of source energy, source क्या था, बैटरी या सेल। तो बैटरी या सेल की जो बैटरी या सेल जो सोर्स है हमारा, उसकी एनर्जी का कुछ हिस्सा कहाँ खर्च हो रहा था, करंट को मेंटेन करने में, और उस करंट से हम यूजफुल वर्क कर रहे थे। और कुछ सोर्स की एनर्जी किस रूप में खर्च हो रही थी, हीट के फॉर्म में, ठीक है, जिससे जो गैजेट है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है, उसका टेम्परेचर बढ़ रहा था, ठीक है। मतलब सोर्स की जो एनर्जी है, ये हमारा सेल जो हमारा सोर्स है, सोर्स के फॉर्म के पास कौन सी एनर्जी है, केमिकल एनर्जी, और ये केमिकल एनर्जी कुछ वर्क करने में खर्च हो रही थी और कुछ हीट करने में खर्च हो जा रही थी। इसीलिए आपने देखा होगा कि अगर किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को देर तक चलाओ तो वो गर्म हो जाते हैं। क्यों? क्यों गर्म हो जाते हैं? क्योंकि उनको जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही है उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी से या तो वर्क या तो लाइट प्रोड्यूस होगा और थोड़ी बहुत हीट भी प्रोड्यूस होगी। अगर फैन है तो फैन अगर वर्क कर रहा है, अगर फैन को आप 20 घंटा 25 घंटा लगातार चला दो तो क्या होगा, फैन गर्म हो जाएगा, क्योंकि जो उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिली सोर्स से, उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कुछ हिस्सा वर्क करने में खर्च हुआ और कुछ हिस्सा हीट होने में, ठीक है। तो इसका मतलब कि करंट क्या प्रोड्यूस करता है, करंट के वजह से हीट भी प्रोड्यूस होता है। कुल मिला के बात यह है, है ना। If the electric circuit is purely resistive, मतलब अगर किसी वायर का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, that is a configuration of a resistors only connected to a battery, the source energy, अगर किसी आ, वायर जिसका रेजिस्टेंस बहुत हाई है, अगर हम उसको बैटरी से जोड़ दें तो जो बैटरी यानी सोर्स की जो एनर्जी है वो कंटिन्यूअसली डिसिपेट होगी, खर्च होगी, किस फॉर्म में, हीट के फॉर्म में। और इसी को कहते हैं heating effect of electric current, है ना, कि करंट के फ्लो होने से जो तार है वो गर्म हो जाता है और यही कहलाता है heating effect of electric current, ठीक है। देख रहे हो, हमने मान लो कि ये जो फैन है, इसको बैटरी से जोड़ दिया। ध्यान से सुनना, समझना। बैटरी के पास केमिकल एनर्जी और उस केमिकल एनर्जी के वजह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस हुई, तो करंट फ्लो हुआ। अब वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी थोड़ा वर्क करने में खर्च हो गई और थोड़ा बहुत हीट के फॉर्म में खर्च हो गई, है ना। और अगर हम ये चाहते हैं कि बिल्कुल वर्क हो ही ना, सारा का सारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी हीट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, तो सोचिए उस हीट का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, तो करते ही तो हैं। प्रेस, रूम हीटर, गीजर, ये जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हम यूज कर रहे हैं सब किस पे बेस्ड है? इसी heating effect of electric current पे तो बेस्ड है, है ना। हम प्रेस कर रहे हैं तो प्रेस को कब गर्म होगा? जब हम उसको स्विच में लगाकर ऑन करेंगे। ऑन करेंगे तो करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा तो वो इलेक्ट्रिक करंट किस में कन्वर्ट हो जाएगा? हीट के फॉर्म में। प्रेस गर्म हो जाएगा और कपड़े को हम इस्त्री कर सकते हैं, चकाचक शर्ट दिखेगी, है कि नहीं। फिर उसी तरह ठंडी में रूम हीटर, तो इलेक्ट्रिक करंट किस में कन्वर्ट हो रहा है? हीट में। तो यही तो करंट का हीटिंग इफेक्ट है, है ना। तो इसी का यूज तो हम electric kettle, iron, geyser, room heater में करते हैं, है कि नहीं। अब किसी टी टाइम में किसी वायर से कितना हीट प्रोड्यूस हो रहा है करंट फ्लो होने की वजह से, उसको कैलकुलेट भी किया जा सकता है। तो इसके लिए हमने कंसीडर है करंट आई, हमने मान लिया कि करंट आई फ्लो हो रहा है कहां से? A resistor of resistance R, एक वायर जिसका रेजिस्टेंस आर है उससे आई करंट फ्लो हो रहा है। Let the potential difference across it be V, मान लेते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, वी है, ठीक है। तो ये देखो, ध्यान से देखो, दो पॉइंट्स एक्स और वाई, इनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस वी है और इस वायर का रेजिस्टेंस आर है और जो करंट फ्लो हो रहा है वो करंट आई है, ठीक है। Let T be the time during which a charge Q flows across, और टी समय में क्यू चार्ज यहां से फ्लो होता है, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस का हमने फॉर्मूला पढ़ा था, वर्क अपॉन चार्ज, है कि नहीं। तो work done in moving the charge, तो यहां से अगर वर्क निकालें तो वर्क क्या हो जाएगा, V into Q, V into Q, है कि नहीं। तो the work done in moving the charge Q through the potential difference V is V Q, इतना वर्क करना पड़ेगा, है कि नहीं, ठीक है। Therefore the source must supply energy equal to V Q. तो वर्क जो निकाला, तो वर्क भी तो एक एनर्जी का रूप है। तो अगर इतना वर्क करना पड़ेगा चार्ज को इस पोटेंशियल के क्रॉस ले जाने में, तो इसका मतलब इतनी एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, तभी तो इतना वर्क होगा। अरे वर्क कब होगा? जब एनर्जी होगी। तो जितनी एनर्जी उतना वर्क। तो अगर डब्ल्यू क्यू वर्क करना है हमको तो डब्ल्यू क्यू एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, सिंपल सी बात है। तो वही तो कहा है कि अगर हमको इतना वर्क करना पड़ेगा, और ये कैसे निकाला हमने, इस फॉर्मूले से। तो अगर मुझे इतना वर्क करना है तो इतनी ही एनर्जी चाहिए, कितने समय में? टी समय में। ठीक है, समझ में आया? तो अगर अब हम पावर निकालें तो क्या लिखा है, hence the power input to the circuit by the source. तो पावर क्या होता है? पावर होता है हमारा energy per unit time. Energy हमने निकाल लिया, कितनी एनर्जी चाहिए? जितना वर्क करना है। तो वर्क अगर हमको इतना करना है तो इतनी ही एनर्जी चाहिए। तो एनर्जी हमारा आ गया वी क्यू, है ना, और टाइम हमारा टी। तो पावर का फॉर्मूला क्या आ गया? वी क्यू अपॉन टी, है कि नहीं? और क्यू अपॉन टी को हम क्या भी लिख सकते हैं? करंट I. तो पावर का फॉर्मूला बन गया P is equal to V I. तो इतना पावर हमको चाहिए, ठीक है। तो पावर का फॉर्मूला आ गया ना। तो हमने कई फॉर्मूले पढ़े हैं, उसमें से एक फॉर्मूला ये भी है जो आपको ध्यान रखना है, इस पे भी मैं स्टार मार्क कर देता हूं, ठीक है। Energy supply to the circuit by the source in time T is P into T. तो यहां से ये पावर आया है ना। तो सोर्स अगर इतने पावर का है और इतने पावर को अगर हम टी समय तक अप्लाई करें तो हमारी एनर्जी आ जाएगी पावर इंटू टाइम। तो पावर इंटू टाइम कितना आया? वी आई, पावर वी आई था, पावर क्या था? वी आई, और वी आई को टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। और यही एनर्जी किस रूप में निकल रही है? हीट के रूप में। यही एनर्जी हीट के रूप में निकल रही है, ठीक है। तो अगर मैं एनर्जी को हीट ले लूं तो ये वी आई इंटू टी, वी को मैं क्या लिख सकता हूं? I R, आई को आई इंटू टी, तो आई कितना हो गया? स्क्वायर हो गया आर इंटू टी। तो ये हो गया heating effect of electric current का फॉर्मूला कि अगर टी समय में किसी वायर जिसका रेजिस्टेंस आर है, आई करंट फ्लो होता है तो कितना हीट प्रोड्यूस होगा? इतना हीट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। यही आ गया हमारा। तो what happens to this energy, तो ये जो एनर्जी सप्लाई हो रही है यही हीट में कन्वर्ट हो रही है। तो यही एनर्जी हीट में, तो हीट को हमने इक्वल कर दिया एनर्जी की जगह, इसीलिए हीट लिया है कि इतनी एनर्जी सप्लाई हो रही है तो इतनी ही एनर्जी हीट में कन्वर्ट होगी। तो एनर्जी की जगह मैं हीट लिख सकता हूं, और तब वहां से मैंने निकाल लिया फॉर्मूला कि H equal to I square R T, अभी सॉल्व करके आपको बताया है ना। ये आपका एनर्जी आया था, पावर क्या था? पावर था वी आई, और पावर अपॉन टाइम क्या होता है? सॉरी, पावर इंटू टाइम क्या होता है? एनर्जी। तो पावर को मैंने टाइम से मल्टीप्लाई किया क्या, तो ये एनर्जी आ गई है ना। एनर्जी आ गई तो एनर्जी, यही एनर्जी हीट में कन्वर्ट होगी, तो वी आई टी, तो वी को मैंने I R लिख दिया तो आई स्क्वायर आर टी। तो ये है मेन फॉर्मूला जो आपको याद रखना है, बहुत important, heating effect of electric current का मेन फॉर्मूला, ठीक है।
और इसी को हम जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग भी कहते हैं। तो जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है, गीजर है, आयरन है, इलेक्ट्रिक केटल है, आपका क्या कहते हैं माइक्रो ओवन है, ये सभी जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग पे वर्क कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? चलिए अब यहां से जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग से आप क्या देख रहे हो, जो हीट प्रोड्यूस हो रहा है वो इलेक्ट्रिक करंट के स्क्वायर के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और टाइम के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। वही लिखा है कि heat produce in a resistor is directly proportional to the square of current for a given resistance, directly proportional to the resistance and directly proportional to the time. ठीक है, ये आपको याद रखना है तीन लॉ, मतलब जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग में ये तीन पॉइंट्स हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, ये पॉइंट्स किसके हैं, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग के। क्लियर? अब ये जो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग है ना, इसका हमारे लाइफ में प्रैक्टिकल एप्लीकेशन भी है। तो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन तो ये आपको एक तो बता ही दिया कि जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं जो हीट प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो हीट तभी प्रोड्यूस कर रहे हैं जब इसमें से क्या फ्लो होगा, करंट। मतलब करंट मतलब कौन सी एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो कि कन्वर्ट हो जा रही है किसमें, हीट के फॉर्म में। तो हम यहाँ वर्क नहीं ले रहे, हम यहाँ हीट कर रहे हैं, और हीट से कपड़ा प्रेस कर रहे हैं और कमरे को गर्म रख रहे हैं ठंडी के मौसम में, पानी गर्म कर रहे हैं, ब्रेड को टोस्ट कर रहे हैं, है कि नहीं? सिंपल समझ में आया? तो एक तो ये एप्लीकेशन है, एक एप्लीकेशन और है बल्ब। बल्ब में दो चीजें हैं, एक तो लाइट है और हीट भी है। तो ये तब प्रोड्यूस होगा जब करंट फ्लो होगा। ठीक है, तो इसीलिए जो बल्ब का फिलामेंट है वो ऐसे मटेरियल का बना होना चाहिए जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हो, नहीं तो हीट के कारण वो मेल्ट हो जाएगा। तो बल्ब का फिलामेंट हम किसका बनाते हैं, टंगस्टन का बनाते हैं। टंगस्टन एक मेटल है, जैसे आयरन है, गोल्ड है, सिल्वर है, उसी तरह टंगस्टन भी मेटल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, 3380 डिग्री सेल्सियस। पानी सोचो 100 डिग्री सेल्सियस पे उबल जाता है, बॉयल हो जाता है, और इसका मेल्टिंग पॉइंट इतना ज़्यादा इसलिए रखा गया कि जब बल्ब में करंट फ्लो हो और करंट के वजह से अगर हीट प्रोड्यूस हो तो हीट इस फिलामेंट को, ये जो फिलामेंट है उसको मेल्ट, पिघला ना पाए। क्यों नहीं पिघला पाएगा? क्योंकि पिघलाने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो बहुत ज़्यादा है टंगस्टन का। ठीक है, समझ में आया? और इसी कंसेप्ट का यूज़ किया जाता है फ्यूज वायर में भी। फ्यूज वायर में हम क्यों घरों में यूज़ करते हैं? अब तो फ्यूज वायर की जगह एमसीबी आ गया है, एमसीबी ट्रिप हो जाती है जब भी करंट बढ़ जाता है, वोल्टेज बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमारे घरों में फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं जिनको खतरा है। अगर वोल्टेज बढ़ जाएगा तो वोल्टेज के बढ़ने से करंट बढ़ जाएगा सर्किट में, और वो ज़्यादा करंट हमारे जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है उनको ख़राब कर सकता है। तो वो ज़्यादा करंट हमारे घरों तक ना पहुँचे, इसीलिए घर में जहाँ वायर एंटर कर रहा है, जहाँ करंट की एंट्री हो रही है, वहीं हम फ्यूज़ वायर लगा देते थे। और फ्यूज़ वायर ऐसे एलॉय का बनाते थे, ठीक है, जो कि मेल्टिंग पॉइंट जिसका कम होता था। तो जैसे ही करंट प्रोड्यूस होगा, ज़्यादा करंट, तो ज़्यादा करंट मतलब ज़्यादा हीट, और हीट बढ़ गई तो ये फ्यूज़ वायर पिघल जाता था। क्यों? क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, लो। लो मेल्टिंग पॉइंट होने की वजह से फ्यूज़ वायर पिघल जाता था और सर्किट ब्रेक हो जाती थी। और सर्किट ब्रेक होने की वजह से वो ज़्यादा करंट अब घरों में नहीं एंटर कर पाता है और हमारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस सेफ रहते हैं। तो ये है एप्लीकेशन फ्यूज़ वायर का। तो फ्यूज़ वायर की मेल्टिंग पॉइंट क्या होनी चाहिए, लो, है ना, और रेजिस्टिविटी हाई होनी चाहिए। तो ये भी आपका जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग पे ही तो बेस्ड है, है कि नहीं? समझ में आया? चलिए क्लियर। अब बात आता है पावर की। तो इलेक्ट्रिकल पावर, तो इलेक्ट्रिकल पावर का हमने फॉर्मूला तो देखा था, क्या? P equal to V I, देखा था कि नहीं देखा था? जी हाँ। तो रेट ऑफ डूइंग वर्क को पावर कहते हैं। पावर मतलब एनर्जी पर यूनिट टाइम या work, work done per unit time, यही पावर होती है, है ना। तो हमारा वर्क एनर्जी कितना निकला था, वो एनर्जी इतना निकला था वी आई टी, जिसको हमने आई स्क्वायर आर टी भी लिखा था। तो वी आई टी अपॉन टी, तो टी टी कट गया, पावर आ गया कितना, वी आई। और इलेक्ट्रिकल पावर को एस आई यूनिट में लिखते हैं वॉट. तो पावर के एसआई यूनिट क्या होती है, वॉट होती है। रेजिस्टेंस की ओम होती है, है ना, वोल्टेज की पोटेंशियल डिफरेंस की वोल्ट होती है। तो सारे एसआई यूनिट भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो एक मतलब जो वॉट है वो एसआई यूनिट है। तो अगर हम एक किलो वॉट बोल रहे हैं तो किलो मतलब थाउजेंड, तो एक किलो वॉट में कितने वॉट होते हैं, हजार वॉट, ठीक है। मतलब वॉट एसआई यूनिट है किसकी, पावर की, और पावर की वॉट से भी बड़ी यूनिट है किलो वॉट। जैसे मीटर किलोमीटर, उसी तरह वॉट किलो वॉट, है ना, क्लियर। अब जो कमर्शियल जो एनर्जी का यूनिट है वो हम जूल नहीं लेते। आमतौर पे जूल की एसआई यूनिट क्या होती है, एनर्जी की एसआई यूनिट क्या होती है, जूल। लेकिन एनर्जी की जो कमर्शियल यूनिट है उसको जूल नहीं लेते, क्योंकि जूल छोटा यूनिट है, बहुत छोटा यूनिट है। तो हम एक बड़ा यूनिट लेते हैं जिसे हम कहते हैं किलोवाट आवर। तो जो घरों में हम बिजली ऊर्जा यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का जो कंजप्शन कर रहे हैं उसी हिसाब से बिल पे करेंगे। तो जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कंजप्शन कर रहे हैं उसको किस में लिखा जाता है, जूल में नहीं लिखते, उसको किलोवाट आवर में लिखते हैं। इसीलिए मीटर में देखो, मीटर में हमेशा किलोवाट आवर लिखा रहता है। देखो मतलब आपने यहाँ अगर थ्री लिखा है तो इसका मतलब आपने three kilo watt hour electrical energy consume की है, और वही एक किलो वाट आवर मतलब एक यूनिट, तो थ्री किलो वाट आवर मतलब थ्री यूनिट, और तीन यूनिट, एक यूनिट का दाम पता है तो तीन यूनिट जलाओ, दस यूनिट जलाओ तो बिल आपका पता चल जाएगा। ठीक है, तो वही ध्यान रखना है कि इसका यूज करके हम बिजली बिल भी कैलकुलेट करते हैं। तो बिजली बिल जो कहते हैं ना, एक यूनिट बिजली जली है, तो एक यूनिट का मतलब कि एक किलो वाट आवर बिजली जली है। ठीक है, तो ये भी एनर्जी का क्या है, यूनिट है, लेकिन कमर्शियल यूनिट है, क्योंकि जूल बहुत छोटी यूनिट है। देखो एक किलो वाट आवर में कितने जूल होते हैं, 3.6 point six into ten की पावर सिक्स जूल होते हैं। तो इसका मतलब जूल एक छोटी यूनिट है, किलो वाट आवर एनर्जी की बड़ी यूनिट है। तो हम जूल में ना रिप्रेजेंट करके हम किलो वाट आवर में रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे इसको कन्वर्ट किया जूल में, सिंपल है। जूल मतलब एनर्जी है ना, जूल मतलब एनर्जी, तो एनर्जी को हम क्या लिख सकते हैं, पावर इंटू टाइम। तो पावर को हमको वॉट में रखना पड़ेगा और टाइम को सेकंड में रखना पड़ेगा, क्योंकि पावर की एसआई यूनिट वॉट है तो टाइम की एसआई यूनिट सेकंड। अब यहाँ किलो वॉट है तो किलो वॉट को वॉट में बदला तो हज़ार वॉट, और एक आवर है, एक आवर को सेकंड में बदला तो छत्तीस सौ सेकंड। तो ये हो गया 3.6 point six into ten की पावर सिक्स वॉट इंटू सेकेंड, और वॉट इंटू सेकेंड क्या होता है, एनर्जी यानी जूल। तो ये हो गया 3.6 point six into ten की पावर सिक्स जूल। तो एक kilo watt hour equal to 3.6 point six into ten की पावर सिक्स जूल होता है। तो ये ध्यान रखना है, और ये यूज हो सकता है, आपको क्वेश्चन आ सकता है बिजली बिल यानी electricity बिल कैलकुलेट करने में। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज उसका पावर दिया रहेगा और उसको कितने समय तक आप चला रहे हो उसका टाइम दिया रहेगा। तो पावर को किलोवाट में रख कर टाइम को आवर में रखकर मल्टीप्लाई कर देना, आपका किलोवाट आवर आ जाएगा। और जितने किलोवाट, एक किलोवाट आवर का आपका दाम दिया रहेगा, तो जितने kilowatt hour electrical energy consume हुई उसका आप बिल निकाल सकते हो, है कि नहीं। चलिए, तो ये भी आपने पढ़ लिया, और इस तरीके से हमने One Shot में इस पूरे electricity चैप्टर को पढ़ा, समझा। I hope you like this session. आपने इस सेशन को एंड तक देखा होगा, इसको शेयर भी कीजिए और Adda247 class 9 and 10 पर इसी तरह पढ़ते रहिए। Thank you so much.